हेलो फ्रेंड्स, मैं ANKIT PATEL स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल qquiz में। आज हम फिर से देखेंगे मिक्स क्वेश्चन की सीरीज जो आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा पहला क्वेश्चन, मोहम्मद गौरी ने पहली बार भारत पर आक्रमण कब किया? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए 1175 में। 1178 की बात करें तो गुजरात पर आक्रमण किया था और वहाँ के राजा भीम द्वितीय ने मोहम्मद गौरी को हरा दिया था और यह जिसके कारण यह उसकी सबसे बड़ी हार हो जाती है। पहली बार सबसे बड़ी हार हुई थी गुजरात में। ग्यारह सौ इक्यावन की बात करें तो तराइन का प्रथम युद्ध हुआ रहा, जिसमें मोहम्मद गौरी फिर से हार गया था पृथ्वीराज सिंह चौहान से। और ग्यारह सौ बानवे की बात करें तो तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ, जिसमें पृथ्वीराज सिंह चौहान हार गए थे मोहम्मद गौरी से। और ग्यारह सौ चौरानवे की बात करें, चौरानवे में तो चंदावर का युद्ध हुआ था, जिसमें जय जयचंद राजा थे, उसको मोहम्मद गौरी ने हरा दिया रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटेन की रानी रानी एंजेला प्रथम किसके समकालीन थी? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए अकबर के समकालीन थी। अकबर का शासन था पंद्रह सौ छप्पन से पंद्रह सोलह सौ पाँच तक और इनके बाद राजगद्दी में बैठे थे जहांगीर, जो उनके पुत्र थे, सोलह सौ पाँच से सोलह सौ सत्ताईस तक, जिन्हें सलीम भी कहा जाता था। फिर उनके बाद बैठे जहांगीर के बाद शाहजहां। शाहजहां का शासनकाल था सोलह से अट्ठाईस से सोलह सौ अंठावन तक। फिर उसके बाद आए औरंगजेब। औरंगजेब का शासन था सोलह सौ अंठावन से सत्रह सौ सात तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसके काल को मुगल चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए जहांगीर के काल को। इनमें बहुत सी चित्रकारियाँ बनी थी जो जहांगीर के दरबार में देखा जाए तो प्रमुख चित्रकार थे, जैसे मंसूर बिसनदास, मंसूर बिसनदास और जैसे मनोहर, और हो गए अब्बुल हसन, अब्बुल हसन, ये प्रमुख चित्रकार थे उनके समय पर, उनके दरबार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सम्राट अकबर ने निम्नलिखित में से किस महल का निर्माण फतेहपुर सीकरी में करवाया? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी पंचमहल का निर्माण फतेहपुर सीकरी में कराया था। और रंग महल की बात करें तो ये दिल्ली में है, जिसको शाहजहां ने बनवाया था, शाहजहां ने। नेक्स्ट, बौद्धों के विश्वास के अनुसार गौतम बुद्ध का अगला अवतार किसे माना गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए काल्की। नेक्स्ट, कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ आरंभ हुआ था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आंध्र प्रदेश में। राजस्थान की बात करें तो यहाँ का घूमर है, पंजाब का भांगड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के राजधानी दिल्ली में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किस वर्ष हुई? तो इसका सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, 1928। इसमें स्थापना हुई थी और इसकी स्थापना की थी चंद्रशेखर आज़ाद ने और भगत सिंह। चंद्रशेखर आज़ाद और भगत सिंह ने इसकी स्थापना की थी। नेक्स्ट, अलीनगर की संधि पर कब हस्ताक्षर हुआ? तो इसका सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, फरवरी सत्रह सौ सत्तावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, संघ संवत की शुरुआत कब हुई? तो इसका सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, अठहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, इलाहाबाद की संधि किन्होंने निष्पादित की थी? तो इसका सही आंसर है option number B, Robert Clive और शुजाउद्दौला और शाह आलम। यह दो चरणों में हुई थी संधि। पहली चरणों में सत्रह सौ पैंसठ में मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय के साथ, और दूसरी हुई थी सत्रह सौ पैंसठ में सोलह अगस्त को, और ये हुई थी बारह अगस्त को। तो सत्रह सौ पैंसठ में सोलह अगस्त को हुई थी अवध के नवाब शुजाउद्दौला के साथ। और इस संधि के इस संधि के बाद पूरा राजस्व जो भी था बंगाल, उड़ीसा, बंगाल का, उड़ीसा का और बिहार का पूरा भू राजस्व कंपनी के पास चला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत कब एक संप्रभु गणराज्य बना? तो इसका सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, 26 जनवरी 1950। इस दिन भारत का संविधान बनकर पूर्ण रूप से लागू हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान को दुनिया का खान कहा गया है? तो इसका सही आंसर हो जाता है option number D, Muhammad bin Tughlaq को। इन्हें दुनिया का खान कहा जाता है। और यह मिला था राजमुंद्री का एक तो अभिलेख है, उसमें इसका साक्ष्य मिला था कि यह दुनिया का खान कहा जाने वाला राजा है। और मोहम्मद बिन तुगलक को दूसरे नाम से भी जाना जाता है, जैसे जौना खां और एक होता है उल्गा खां। इसके दो नाम और भी हैं मोहम्मद बिन तुगलक के। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय पुरातत्व पर्यवेक्षण का गठन किसने किया था? तो इसका सही आंसर हो जाता है option number A, Alexander Cunningham ने। इन्होंने और इस समय वायसराय थे भारत के लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन उस समय भारत के वायसराय थे। ये था अठारह सौ छियानवे से 1905 तक।
नेक्स्ट, इनमें से किस वर्ष अकबर ने तीर्थ यात्रा समाप्त कर दी थी? तो इसका सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी पंद्रह सौ तिरसठ में। तीर्थ कर में लगने वाला कर इसको हटा दिया था, कर हटा दिया था। नेक्स्ट, भारतवर्ष में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाता है option number C Robert Clive. यह भारत में साम्राज्य स्थापित करने वाला ब्रिटिश का पहला अंग्रेज था। और इसकी बात करें तो यह सत्रह सौ सत्तावन से आया था, भारत का पहला बंगाल गवर्नर भी बोल सकते हैं इसको। नेक्स्ट, कुतुब मीनार के पास स्थित लोह स्तंभ किस राजा ने बनवाया था? तो यह बनवाया था चंद्रगुप्त द्वितीय ने। जो लो, पूरा लोहे का है, इसमें जंग नहीं लगती और इस तरह। और चंद्रगुप्त द्वितीय की बात करें तो इन्होंने विक्रम संवत की भी शुरुआत की थी, विक्रम संवत की। और यह गुप्त काल के पहले ऐसे शासक थे जिन्होंने चांदी के सिक्के चलवाए थे। और इसी इन्हीं के शासनकाल में चीनी यात्री फायान फायान भी आया था। और चंद्रगुप्त द्वितीय के और भी नाम है, जैसे देखा जाए तो इनको विक्रमादित्य की उपाधि भी दी गई, विक्रमादित्य की, और इन्हें देवगुप्त भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? तो टीपू सुल्तान की बात करें तो ये था शासक ऑप्शन नंबर सी जो मैसूर का शासक था। और यह लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा थर्ड आंग्लो मैसूर युद्ध जो सत्रह सौ बावन में हुआ था उसमें हार गया था और रंगपट्टनम की संधि द्वारा ये ख़त्म हुआ था। टीपू सुल्तान हार गया था जिसके कारण। अमोघ वर्ष किस वंश से संबंधित हैं? तो इसका सही आंसर हो जाता है option number B Rashtrakuta. Next question, सौरमंडल की खोज किसने की थी? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए कॉपरनिकस ने, और यह खोज की थी 1540 ईस्वी में। आर्यभट्ट की बात करें तो इन्होंने जीरो की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रहों की गति का नियम प्रतिपादित किसने किया था? तो यह किया था ऑप्शन नंबर ए केपलर ने, और ये किया था 1770 में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, लिंगराज मंदिर किस प्रदेश में है? तो इसका सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी उड़ीसा में है ये मंदिर।
नेक्स्ट, मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर आक्रमण कब किया? तो इसका सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी 712 में। और यह पहला मुस्लिम शासक था जिसने भारत पर आक्रमण किया। यह पहला मुस्लिम शासक मुस्लिम शासक था जो भारत पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट, नटराज की कांस्य मूर्ति किस वंश वंश से संबंधित है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी चोल से। नेक्स्ट, और चोल वंश की बात करें तो इसके संस्थापक थे विजयालय विजयालय 1850 ईस्वी में। नेक्स्ट, एक ग्रह की अपनी कक्षा से सूर्य से न्यूनतम दूरी को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए उपसौर। इसमें सूर्य पृथ्वी के सबसे निकट होता है और ये होता है तीन जनवरी को। इसमें सूर्य होता है चौदह सौ चौदह पॉइंट सत्तर करोड़ किलोमीटर। और अपसौर की बात करें तो यह सबसे दूर दिन वाला है और ये होता है चार जुलाई को, चार जुलाई। इसमें सूर्य दूर होता है पंद्रह पॉइंट इक्कीस करोड़ किलोमीटर। नेक्स्ट, स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस समाज की स्थापना की? तो इसका सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी आर्य समाज की स्थापना की थी स्वामी दयानंद सरस्वती ने, जो 1875 ईस्वी में बॉम्बई में। और ब्रह्म समाज की बात करें तो इसकी की थी राजा राम मोहन राय ने, राजा राम मोहन राय ने 1828 में की थी कलकत्ता में। और प्रार्थना समाज की बात करें तो इसकी स्थापना की थी आत्माराम पांडुरंगा एवं एम जी रानाडे ने, और इसकी की थी अठारह सौ सड़सठ में, और ये भी किया था बॉम्बे में। नेक्स्ट, चित्रकला की गंधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा दिया गया? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी महायान संप्रदाय। इसमें बौद्ध धर्मों की यह दोनों संप्रदाय हैं, महायान और हीनयान, हीनायान। नेक्स्ट, भारत का सबसे बड़ा नमक उत्पादक राज्य कौन सा है? तो इसका सही आंसर है option number B Gujarat. Next, Bharat में अधिकतर किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए उष्ण उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। नेक्स्ट, भारत में अशोक का शासनकाल क्या था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए दो सौ तिहत्तर से दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व। नेक्स्ट हो जाता है, अशोक की बात करें तो अशोक को इसको देव प्रियदर्शिनी के नाम से भी जाना जाता है, देव प्रियदर्शिनी।
देव प्रियदर्शनी के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने इबादत खाना बसाया? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अकबर ने इबादत खाना बसाया था। नेक्स्ट, ताजमहल की डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उस्ताद ईसा ने यह इसका निर्माण किए थे। और नक्शे की बात करें तो इसका नक्शा था उस्ताद अहमद लाहौरी ने, अहमद लाहौरी ने, अहमद लाहौरी ने की थी। नेक्स्ट, किसका काल मुगल वास्तुकला का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, शाहजहां। इसमें बहुत सी इमारतें बनी थी मुगल काल के समय, जैसे ताजमहल, आगरा का महल हो गया, और जामा मस्जिद भी बनवाई थी शाहजहां ने, लाल किला भी बनवाया था शाहजहां ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंद कमरे में रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खुल जाता है तो क्या होगा? तो इसका सही आंसर है कमरा धीरे धीरे गर्म हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से इसमें रक्त नहीं होता पर सांस लेता है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, हाइड्रा।
इस वीडियो की पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिस जो इस नाम से है, या फिर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर एक लिंक दी गई है, आप उस पर क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और इंस्टाग्राम पर फॉलो करने के लिए आप हमें इस नाम से सर्च कर सकते हैं। और हमारे WhatsApp Group से जुड़ने के लिए आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर एक लिंक दी गई है, जिस पर आप क्लिक करके आप हमारे WhatsApp Group से ज्वाइन हो जाएंगे, जिसमें आपको बहुत सारे स्टडी से रिलेटेड कुछ पीडीएफ या मटेरियल मिलेगा जो आपकी स्टडी को और बूस्ट कर पाएगा।
क्योंकि चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकॉन को दबाइए और वीडियो कीजिए लाइक, कमेंट एंड शेयर।